इस वक्त की बड़ी खबर बागपत से आ रही है। बागपत में साथ साल के मासूम सूर्य के हत्या करने वाले सगे चाचा और भतीजे के साथ पुलिस की मुटभेड हुई है। मुटभेड में दोनों हत्या रोपी गोली लगने से घायल हुए है जिनका खेकड़ा अस्पताल में उपचार चल रहा है। साथ ही एक पुलिस कर्मी भी मुटभेड में गोली लगने से घायल हुआ है। पुलिस की माने तो हत्यारोपी ने मेडिकल पर जाते समय दरोगा की पिस्टल छीन कर भागने का परियास किया उसी दोरान पुलिस और हत्यारोपी के बीच गोली चली जिसमें पुलिस की गोली लगने से दोनों हत्यारोपी गहल हो गए है जिनके हालत गंभीर बनी हुई है औ इतने के बाद S.P. बागपत नीरज कुमार जादोन मोगे पर पहुँचे और मुटवेट के बारे में विस्पत जानकारी दी.